Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे जो हाई कोर्ट का प्रीवियस ईयर का जो क्लर्क का पेपर है उसको आज मैं यहाँ पे डिस्कस करूँगा, जिससे आपको ये फ़ायदा होगा कि किस तरह से क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाते हैं और क्वेश्चन का क्या स्टैंडर्ड है, तो उससे आपको कुछ आइडिया लग जाएगा। और इसमें जो क्या था, जीके के क्वेश्चन थे आपके वो 70 थे, जो कि अब होंगे आपके 60 क्वेश्चंस। इसके बाद कंप्यूटर के क्वेश्चंस वो आएंगे आपके, इसमें थे 10, अब आएंगे आपके 20, और रीजनिंग के आपके आएंगे 20 क्वेश्चन। तो इस तरह से आपके 100 मार्क्स का पेपर होता है। तो चलिए डिस्कस करते हैं पेपर को। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, in which country did Sridevi die. तो इसका राइट आंसर आपको दे रखे हैं सारे, दुबई में, ठीक है। उस टाइम में ये क्वेश्चंस काफ़ी चर्चित था इसलिए पूछा गया है। और ये आपको ये ध्यान में रखना है, इसमें इंग्लिश में ही क्वेश्चन आते हैं, हिंदी में नहीं आते हैं। सेकंड क्वेश्चन है कि which the following is not a member of ASEAN, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि इंडिया जो है आसियान का मेंबर नहीं है। आगे क्वेश्चन पूछा गया है कि Aadhaar is issued by U I D A I, तो इसकी फुल फॉर्म पूछी गई है, तो इसकी फुल फॉर्म आपको unique identification authority of India, इसका राइट आंसर आपको दे रखे हैं टिक मार्क, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि what is the name of the telescope that searches earth size planets launch into space by NASA. जिसका राइट आंसर आपका है केपलर। अगला क्वेश्चन है कि the Supreme Court scrapped which section of I P C in the favour of L G V T Q community. तो ये भी काफ़ी चर्चित था उस टाइम में, तो इसका राइट आंसर रहेगा आपका ये सेक्शन थी 377, 377। अगला क्वेश्चन है कि चीफ जो जस्टिस थे हमारे रंजन गोगोई इज़ दी, पूछे कि कौन से नंबर के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के थे, तो ये थे उस टाइम में 46। आपको पता होना चाहिए कि अब है हमारे chief justice of India N V Ramana. आपको बताना है कि ये कौन से नंबर के चीफ जस्टिस हैं। अगला क्वेश्चन है कि which city of UP was recently name Prayagraj. ये क्वेश्चन आपको देखिए, इसका राइट आंसर रहेगा आपका इलाहाबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Elon Musk is the owner of SpaceX and the motor vehicle company named. काफ़ी इजी क्वेश्चन थे इसलिए मतलब काफ़ी इजी भी थे और सुने सुने क्वेश्चन थे सब। इसका राइट आंसर रहेगा टेस्ला। एंड अगला क्वेश्चन है कि what is the name of present queen of England. तो इसका राइट आंसर रहेगा आपका option number D Elizabeth two. Next question है tenth former UN secretary general who died who recently died in August 2018 is. तो इनका नाम क्या है, ये है आपके कॉफ़ी अनान। आपको बताना है कि जो हमारे इस टाइम में प्रेजेंटली जो डायरेक्टर जनरल कौन है यूएन सेक्रेटरी जनरल के, ठीक है, यूएनएससी के। अगला क्वेश्चन है कि which state had concurrent elections with Himachal Pradesh. तो इसका राइट आंसर था गुजरात। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि in which year was a digital India campaign launched, 2015 में हुआ था ये। तो आपको बस जस्ट ये देखना है कि क्वेश्चन किस तरह से पूछे गए थे, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि करेंसी ऑफ साउथ अफ्रीका क्या पूछी गई, तो आपको पता होगा कि ये है आपकी, अ, साउथ अफ्रीकन रैंड, एंड हो सके तो इसकी कैपिटल भी आप याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the present, uh, present president of Russia has been appointed for, appointed for his fourth term, his name is, इनका नाम है व्लादिमीर पुतिन, जो कि इस टाइम में भी यही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which the following countries relates most to the I S I S crisis, तो ये काफ़ी इजी क्वेश्चन है, सीरिया। अगला क्वेश्चन है कि who is the North Korean leader is the politician serving as a supreme leader of North Korea, तो इनका नाम पूछा गया है कि कौन है ये जो लीडर हैं, ठीक है, बेसिकली तो आपको पता होगा कि इनका नाम है किम जोंग अंग, ठीक है। तो काफ़ी कन्फ्यूजन थी थोड़ा थोड़ा, आपको पता होगा किम जोंग बट अंग उन अंग इस, इस तरह से आपकी कन्फ्यूजन हो सकती है, तो काफ़ी डीपली पूछ रखा था क्वेश्चंस। अगला क्वेश्चन है कि recent cave rescue was operated for rescuing 12 boys and their soccer coach in the Chiang Rai province of which country, तो इसका राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर बी थाईलैंड। अगला क्वेश्चन है कि Imran Khan the present prime minister of Pakistan, पूछा गया कि कौन से स्पोर्ट्स से ये रिलेटेड हैं, काफ़ी इजी क्वेश्चन है, ये क्रिकेट से रिलेटेड है। अगला क्वेश्चन है कि Brexit is the exit of Britain from the, कौन से ये यूनियन से इन्होंने एग्जिट किया है, तो ये भी काफ़ी इजी क्वेश्चन है, यूरोपियन यूनियन। आप ये भी याद रख सकते हैं कि कब इन्होंने एग्जिट किया है। अगला क्वेश्चन है कि Manushi Chhillar won which the following title for the year 2017। इन्होंने आपको काफ़ी, देखिए काफ़ी ऐसे क्वेश्चन पूछे गए हैं कि जो कि काफ़ी फेमस थे, मिस वर्ल्ड। अगला क्वेश्चन है कि who is the present Indian जज in the International Court of Justice, तो इनका नाम है दलबीर भंडारी। अगला क्वेश्चन है कि who was the managing director and CEO of the I C I C I bank and whose term was to expire in the March 2019 and but quit 6 months prior over allegation of the nepotism and conflict of interest. तो ये है आपकी Chanda Kochhar. Who is the first rapper to win the Pulitzer Prize in music, इनका नाम है केंड्रिक लैमार। अगला क्वेश्चन है कि the Indian professor from the Harvard University recently appointed as the chief economist of International Monetary Fund. देखिए काफ़ी इजी क्वेश्चन, देखो गीता गोपीनाथ इसका सही आंसर है। ऐसा आपका कोई भी क्वेश्चन हो सकता है कि कोई ज़्यादा से ज़्यादा 5 क्वेश्चन आपको डिफिकल्ट इसमें लगेंगे। Which the following is not, not an voice of assistant. देखिए क्वेश्चन है Alexa, Google Home, Echo Dot and Kindle. तो आपको पता होगा किंडल एक आपको अमेजोन की जो बुक्स वगैरह पढ़ सकते हैं उसके लिए यूज़ किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि who is the world's first robot citizen, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सोफिया। इसके बाद है what is the full form, full form of A I पूछ रखी है, ठीक है, तो इसकी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इसकी फुल फॉर्म है। आगे क्वेश्चन पूछा गया कि what is the full form of NASA, NASA की फुल फॉर्म पूछी गई इसमें, एंड इसकी फुल फॉर्म है National Aeronautics and Space Administration, option number D. अगला क्वेश्चन है कि which is the only living species of the earth that can survive even in the space.
ये आपका थोड़ा सा मतलब इसको डिफिकल्ट क्वेश्चन मान सकते हैं। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, ये है टार्डिग्रेड्स। अगला क्वेश्चन है कि what is the national monuments of India, ये है आपका India Gate. Which is the main river that flows through Bilaspur. ठीक है, आपको काफ़ी अब हिमाचल प्रदेश के क्वेश्चन यहाँ पे आ गए हैं काफ़ी। अब इस बार आपको देखिए मैं इसको आपको बताऊंगा कि किस तरह से आपको अप्रोच करनी इस पेपर को। थर्टी क्वेश्चन आएंगे आपके हिमाचल प्रदेश से, काफ़ी इजी क्वेश्चन इसमें पूछे गए थे। इसका राइट आंसर रहेगा आपका सतलुज। अगला क्वेश्चन है कि how many assembly seats does Chamba district have, ये आपकी हैं फाइव। अगला क्वेश्चन है Kot Kahlur assembly seat is is from which district of Himachal Pradesh, ये आपको पता है बिलासपुर, क्योंकि बिलासपुर का पुराना नाम ही आपका कहलूर है। And what where are the district headquarters of Kinnaur district, ये आपके है रिकांगपिओ। अगला क्वेश्चन है कि Tabo monastery is located in which district of Himachal Pradesh, ये आपकी पड़ती है लाहौल स्पीति में। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि in which year did the toy train started running on कालका Shimla heritage railway line, ये है आपकी 1903, ठीक है। और इसको जो एक इसका जो इनॉग्रेशन किया गया था ये आपके लॉर्ड कर्जन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि where is the Himachal Pradesh Institute of Public Administration, ये आपका हिप्पा का क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, कहाँ पे है, ये आपका फेयर लॉन्स में है। अगला क्वेश्चन है कि in which year was the Yashwant Singh Parmar University of Horticulture and Forestry was established at Nauni Solan 1985। याद रख सकते हैं आप इससे रिलेटेड क्वेश्चंस कि एचपीयू कब बनी है, हिमाचल प्रदेश की जो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है वो कब बनी है, तो इस तरह से ये क्वेश्चन आप याद रख सकते हैं इससे रिलेटेड। अगला क्वेश्चन है कि Pir Panjal peak falls in which district of Himachal Pradesh, ये आपको पता होना चंबा में है ये। अगला क्वेश्चन है कि Himachal Pradesh Pradesh police training school was setup at, ये आपका डरोह में है, कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है आपका। एंड अगला क्वेश्चन है कि Shri Naina Devi temple was founded by, इनको फाउंड किया गया था आपका राजा वीरचंद ने। अगला क्वेश्चन है Kullu Dussehra is celebrated in the honour of which deity, ये आपको पता होना चाहिए लॉर्ड रघुनाथ जी। एंड अगला क्वेश्चन है कि नलवार मेला, जिसको नलवाड़ी मेला भी कहा जाता है, जो कि अब कौन सी डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है, तो उसका राइट आंसर रहेगा बिलासपुर में। काफ़ी फेमस जो फेयर है ये बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट का। अगला क्वेश्चन है कि Dungri fair is Dungri fair in Manali is dedicated to which deity, ये आपके हैं हडिम्बा टेम्पल, और उन्हीं उन्हीं के नाम पे ही ये डुंगरी फेयर मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि the fair which is held in the honour of Jamlu देवता, तो इसका राइट आंसर रहेगा आपका मलाना फेयर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रानी का ताल is a part of, और ये आपका है सिरमौर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which Kullu ruler rule from Nagar, ये आपके उत्तम पाल। अगला क्वेश्चन है कि Sonitpur is ancient name for, किसके लिए था ये, ये आपका सारान का था। And which Mughal ruler visited Kangra in the year sixteen twenty two, सोलह सौ बाईस में, ये आपके थे Jahangir. Who is Now as the founder of Himachal Pradesh, ये आपके हैं doctor Y S Parmar. Who is the chief justice of Himachal Pradesh high court. देखिए जो आपके एच पी जुडिशियरी या हाई कोर्ट्स के जो भी लेटेस्ट अपॉइंटमेंट्स हैं, ये, ये भी इन, इनमें से क्वेश्चन पूछे जाते हैं क्योंकि हाई कोर्ट से रिलेटेड है, तो ये भी क्वेश्चन आपको ज़रूर ध्यान में रखने हैं। तो ये इस उस टाइम में थे आपके जस्टिस सूर्यकांत। आपको बताना है कि इस टाइम में जो नए बने हैं चीफ जस्टिस ऑफ हिमाचल प्रदेश, उनका क्या नाम है। और ये भी याद रखें कि कौन सी, अगर हमारे इसमें हाई कोर्ट में अगर कोई फीमेल जस्टिस है, ठीक है, तो उसको भी आपने जरूर याद रखना है। तो ये बातें आपने ध्यान में रखनी है। अगला क्वेश्चन है कि where was the old high court of Himachal Pradesh, ये आपका है रेवंसवुड। अगला क्वेश्चन है कि the presently the number of sitting जजेस in the high court of Himachal Pradesh are, तो उस टाइम में आठ थे, अभी कितने हैं ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। Who was the chief justice of Himachal Pradesh first पूछा गया कि कौन थे, ये आपके थे जस्टिस हमीदुल्ला बेग, ठीक है, एम एच बेग। अगला क्वेश्चन है कि which the following was a female जज in the high court of Himachal Pradesh. देखिए उस टाइम में थी जस्टिस कमलेश शर्मा, एंड अब कौन है, है या नहीं है, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the Himachal Pradesh national law university was set up in which year, तो ये आपका है 2016। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the Himachal Pradesh judicial academy is located at, ये आपको पता होना चाहिए, ये आपके गंदल शिमला में। Which the following is the present president of Himachal Pradesh judicial academy, तो उस टाइम में थे जस्टिस त्रिलोक सिंह चौहान। इस टाइम में कौन है ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the full form of H P S L S A, तो ये आपका है Himachal Pradesh state legal services authority. Next question है कि who is the present attorney general for the state of Himachal Pradesh, ये कौन है, ये आपके हैं अशोक शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि where is the Himachal Pradesh university located, ये आपकी समरी हिल में है। Which the following was not cinema hall of Shimla during the British era, तो इनमें से आपका जो ये मैनोरविले मेंशन ये नहीं था एक सिनेमा हॉल। अगला क्वेश्चन है कि ज्वालामुखी टेम्पल कहाँ पे है, ये आपका कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में है। नेक्स्ट पूछा कि जो ये city of Himachal in the name after goddess Solani, तो इसका इसके नाम पे सोलन डिस्ट्रिक्ट का नाम रखा गया है। अगला क्वेश्चन है कि the total strength of Himachal Pradesh state legislative assembly में कितनी स्ट्रेंथ है, ये आपकी 68 है। अगला क्वेश्चन है कि in which year did the biggest earthquake recorded took place in Kangra, तो कांगड़ा में कब अर्थक्वेक आया था, 1905 में आया था। अगला क्वेश्चन है कि चीनी बंगला कहाँ पे है, ये आपका कुफरी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि जो 2011 जो कि जनगणना है उसके अकॉर्डिंग इसमें अप्रॉक्सीमेट पॉपुलेशन कितनी है, वो है आपकी 68 लैक्स, अट्ठासठ लाख है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि 2011 सेंसस के अकॉर्डिंग सेक्स रेशो कितना है हिमाचल प्रदेश का, ये आपका है नौ सौ चौहत्तर।
अगला क्वेश्चन पूछा है कि कैपिटल ऑफ हिमाचल प्रदेश, काफ़ी इजी क्वेश्चन, ये शिमला में है। तो ये आपके हो गए सेवेंटी क्वेश्चन जो कि जीके से पूछे गए, इस बार पूछे जाएंगे सिक्सटी क्वेश्चन, ध्यान में रखना है। अब आएंगे आपके कंप्यूटर के क्वेश्चन, काफ़ी बेसिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे पूछा कि F two key is use to change dash dash of the folders, ये आपके name, name of the folders के लिए यूज़ की जाती है। मॉनिटर इज, मॉनिटर क्या है, आपने इनपुट आउटपुट डिवाइसेस आपने पढ़ रखनी है, तो ये आपकी आउटपुट डिवाइस है। Which the following is use to move the cursor to the beginning of previous word, जिसको कंट्रोल प्लस लेफ्ट एरो का यूज़ किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि what, sorry which is the biggest memory size, तो ये आपका है टेराबाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि latest window operating system is window Windows ten. अगला क्वेश्चन है कि English keyboard layout use widely is called, इसको आपको क्वालिटी क्वालिटी कहा जाता है, ठीक है। And which the following is not a Microsoft Office application, तो एम एस वर्ड आपकी माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एप्लीकेशन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि what is the full form of I P, ये आपका है इंटरनेट प्रोटोकॉल। एक आपकी टी सी पी भी होता है, तो वो भी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है इसकी फुल फॉर्म क्या है। फुल फॉर्म ऑफ रैम क्या है, रैंडम एक्सेस मेमोरी आपका एक रोम होता है जो कि रीड ओनली मेमोरी होता है। इसके बाद आपकी a web address is also known as, को क्या जाता है, ये आपकी यूआरएल है जिसको हम यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर कहते हैं। एंड इस इस बार इसमें पूछे गए थे आपके दस क्वेश्चन इस इस एग्जाम में, और अब पूछे जाएंगे अब पूछे जाएंगे बीस क्वेश्चन, ये भी आपने ध्यान में रखना है। अब आगे आपके रीजनिंग के क्वेश्चंस, सो इसमें कुछ मिक्स्ड क्वेश्चन थे, रीजनिंग प्लस इसमें थोड़ी सी इंग्लिश भी थी। तो ये आपकी सीरीज दे रखी है, तो इसमें आप इसको सॉल्व कर लेना। इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसमें राइट आंसर रहेगा आपका। पूछा है कि what a number should come, मतलब अगला नंबर कौन सा आएगा, तो इसमें दस है। ये आपकी सीरीज दे रखी है, इसमें पूछा है कि जो फिलिंग द ब्लैंक इसमें क्या आएगा, तो इसको ऑप्शन नंबर डी, तो इसको आप खुद सॉल्व कर लेना। मैं आपको इस क्वेश्चन यहाँ पे बता रहा हूँ कि किस तरह से क्वेश्चन आए थे। अगला क्वेश्चन है कि the which word does not belong with the others, तो ये आपका बर्ड, जैसे cup is related to coffee है, एज बॉल किससे रिलेटेड है, ये आपका सूप से रिलेटेड है। यहाँ यहाँ दे रखा है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, ये कि V C B D E D F G F H I H, तो इसके के जे के जे इसमें होगा। Pen is related to poet है, तो जैसे needle is related to tailor. यहाँ क्वेश्चन पूछा गया कि here are some word translated from artificial language, तो ये दे रखे है आपको, यहाँ पे कोड दे रखा है कि जैसे पूछा कि which word could mean walk way, तो वॉक वे आपको यहाँ से सॉल्व करना होगा जैसे से करके, तो यहाँ से इजीली क्वेश्चन ये सॉल्व हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी इसमें सही आंसर है। अगली यहाँ पे पूछी गई थी सीरीज आई है फिर से, और पूछा कि अगला अगला जो यहाँ नंबर क्या होगा, तो फिफ्टीन होगा। अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछे गए हैं ब्लड रिलेशन से, जैसे introducing a boy a girl said he is the son of daughter of father of my uncle, how is the boy related to the girl. Right answer है ब्रदर। इसको इसको भी आपने वर्ड रिलेशन को भी आपने सॉल्व कर लेना है।
अगला क्वेश्चन है कि introducing Sonia, Amir says she is the wife of only nephew of only brother of my mother, how Sonia related to Amir. इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए वाइफ। ये दो क्वेश्चन आए थे आपके ब्लड रिलेशन से। अब क्वेश्चन यहाँ पे आया है, अ, डायरेक्शन से। अ, देखिए देखते हैं डायरेक्शन है क्या, हाँ देखते हैं, मिक्स क्वेश्चन है थोड़ा सा इसमें कि जैसे Rahul put his time piece on table in such a way that that at six P M hour hand point to north and in which direction the minute hand will be point at nine fifteen P M. तो देखिए डायरेक्शन ही पूछी गई है एक टाइप से, तो इसको भी आपने सॉल्व कर लेना, इजी क्वेश्चन है, इसमें ऑप्शन नंबर डी रहेगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है इसमें, अगला क्वेश्चन सेम आपका डायरेक्शन से है। अ, जैसे a boy rode his bicycle northward and then turn left and rode 1 kilometre and again turn left and rode 2 kilometre and he found himself 1 kilometre west of his starting point. How far did he ride northward initially. तो इसको आपने सॉल्व कर लेना, ये भी एक डायरेक्शन से क्वेश्चन है, 2 किलोमीटर आंसर है इसका। अगला क्वेश्चन भी आपका डायरेक्शन से रिलेटेड है। जैसे क्वेश्चन है आपका कि Umesh directly went from, uh, P to Q which is 9 feet distance. Uh, उसने इसके बाद ही turn to right and walk 4 feet. After this he turn to the right and walk a distance with equal from P to Q and finally he turn to the right and walk 3 feet. How far he is now from P. तो ये भी एक डायरेक्शन से क्वेश्चन है, तो डायरेक्शंस रिलेशंस ये आपने ध्यान से करने हैं, आंसर रहेगा 1 फीट। अब अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे the list of business और subject to be consider at a meeting, ये आपके एजेंडा है। लीव और remove from a place considering dangerous evacuate, ये थोड़े से इंग्लिश से, ए, मतलब इंग्लिश से रिलेटेड कुछ आपके क्वेश्चंस हैं, या हम कह सकते हैं वन वर्ड सब्सटीट्यूशंस क्वेश्चन है आपके। A drawing on a transparent paper, ये आपके ट्रांसपेरेंसी है। अपोजिट ऑफ आर्टिफिशियल पूछा गया है, नेचुरल है। सिनोनिमस पूछा गया बेंट का, ये आपका ओपनिंग है। यहाँ पे क्वेश्चन है कि टू पिकअप होल्स, इसका मीनिंग क्या है, टू क्रिटिसाइज समवन। यहाँ पूछा गया है कि जैसे लाइट एक आपका ब्लाइंड्स है, तो फिर जिस तरह से स्पीच, अ, स्पीच आपका डम्ब है। तो गाइज़ ये थे आपके थोड़े से रीजनिंग के क्वेश्चन, आपने देखे होंगे, ये थोड़े से मिक्सअप क्वेश्चंस इसमें आ रखे हैं। तो इस तरह से ये पेपर आया था 2019 में, तो इससे आपको एक कुछ आइडिया हो जाएगा कि किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपको किस तरह से तैयारी करनी है। तो ठीक है गाइज, अगर आपकी कोई भी क्वेरीज आप पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में, एंड आपको अगर पीडीएफ चाहिए इसकी तो टेलीग्राम पे आप जुड़ सकते हैं, उसका नाम है HimachalGyan। एंड मिलता हूँ नेक्स्ट में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।